हमें जो भी करना है वो बहुत सोच समझ के करना है।
हाय गाइस, room heater का आनंद। बिल्कुल आपको room heater का आनंद आज हम बताएंगे कैसे लिया जाता है, कैसे ले सकते हैं।
प्लीज़।
जी आपको मैं दिखाने वाला हूँ एक room heater. यहाँ देख सकते हैं ये रखा हुआ है, बहुत अच्छा गर्म हवा दे रहा है दोस्तों, देखिए। और इसे बिस्तर पे कहीं भी रख सकते हैं आप, और इसको रख दीजिए और इसका पूरा, और बिस्तर पे जितने लोग होंगे सबको गर्म हवा इससे प्राप्त होगी। गर्म हवा के साथ साथ ठंड हवा दोनों देती है, इसमें दोनों गुण है दोस्तों, ठीक है।
आपको अब यहाँ नहीं आना चाहिए। आपसे दो बार पूछ चुके हैं।
तो बहुत मस्त है दोस्तों, मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी
यहाँ से निकल क्यों नहीं जाते?
यहाँ से कोई नहीं निकल सकता।
इसका आनंद लीजिए। और चलिए इसका मैं शुरू करता हूँ unboxing, कैसे मैंने इसको लिया और कैसे कैसे क्या था, सब ए टू जेड डिटेल आपको पता चलेगा।
मेरे तो पाप ने मुझसे मुंह मोड़ लिया है।
तो बने रहिए वीडियो में और चलिए शुरू करते हैं।
अब लौट के आएंगे वो, जवाब नहीं दे पाते हैं।
आइए दोस्तों, लेकिन चैनल पे आ गए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।
अभी जल्दी वापस आ जाओ।
संकोच मत कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आपको पता है सब कुछ।
आज मैं इसीलिए यहाँ आई।
चलिए तो शुरू करते हैं। तो गाइस मैं बहुत खुश हूँ। मेरा एक ऑनलाइन मैंने blower ठंडे के लिए मैंने blower एक ऑर्डर किया था, तो ये फ़्लिपकार्ट से आया हुआ है, आप देख सकते हैं। अभी पूरा सील पैक है, अभी खोला नहीं है मैंने, अब इसे खोलने जा रहा हूँ तो आपके सामने दिखाऊंगा मैं कैसे कैसे क्या है इसके अंदर, पूरा ए टू जेड में दिखाने वाला हूँ, ठीक है। देखिए पूरा सील पैक है। तो चलिए इसे खोलने खोलते हैं दोस्तों। क्या करें ठंडा में दोस्तों, कुछ तो चाहिए ना, इसलिए अगर आपको भी चाहिए हो तो ऑर्डर कर लीजिए, बहुत अच्छा है, सस्ते में अच्छा मिल जाता है दोस्तों। तो ये एक हाथ से बंद नहीं रहा है खोलने में, और मेरे पास कैमरा पकड़ने वाला कोई है नहीं और ना स्टैंड है। तो दोस्तों थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, तब तक मैं थोड़ा खोल लेता हूँ, ठीक है। तब तक आप वीडियो में बने रहें। देख सकते हैं मैंने इधर खोल दिया है, ये खुल गया दोस्तों। और इसके अंदर क्या है चलिए निकाल के देखते हैं कैसा होता है। मैं भी पहली बार ऐसे तो फ़ोटो में देखा हूँ, अब इसे निकाल कर देखता हूँ। काफ़ी दिक्कत हो रही है। ये देखिए दोस्तों, ये निकल गया मेरा blower. ये यही है blower दोस्तों, आप फ़ोटो में देख सकते हैं। तो अब मैं आपको अच्छे से दिखा रहा हूँ। देखिए फ़ैन हीटर, इसके अंदर फ़ैन लगा रहता है, वो हीट एक रॉड होती है जो हीट करके वो गर्म हवा फेंकती है, ठीक है। तो बहुत अच्छा blower है ठंडे के लिए, और ख़ासकर 10 बाई 10 रूम के लिए बहुत काफ़ी है। और मेरा रूम भी लगभग ऐसा ही है, देख सकते हैं आप। तो ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं है दोस्तों, आप लोग से छिपा नहीं है। तो काफ़ी अच्छा रूम है, फर्स्ट क्लास, मैं अपने सेटिस्फाइड हूँ। और आप देख सकते हैं ये इस रूम के लिए फर्स्ट क्लास blower है, और वन ईयर का वारंटी दिया रहता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे वन ईयर का वारंटी है दोस्तों, ठीक है।
तो ये वारंटी और फ्लोरा कंपनी की है दोस्तों फ़ैन हीटर। और चलिए अंदर का भी देख लेते हैं और इसका मैं आपको क्या बताऊं, थोड़ा सा इधर बता देता हूं, देख लीजिए। ये अच्छा मॉडल नंबर नियो है, एन ई ओ नियो, और model number F H B O two. Quantity से भी एक ही पीस रहती है एक बॉक्स में। इसका वोल्टेज का रेट किया गया है 220 वोल्टेज पर 50 हेगार्टेज। इसका वाटेज कितना कितना 2000 वाट का ये पावर आपका झेल सकता है, ठीक है। एम आर पी है सोलह सौ नब्बे रुपया, लेकिन ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा ग्यारह सौ के अंदर, ठीक है दोस्तों। मुझे ग्यारह सौ पड़ गया था, आपको अगर लोगे तो शायद अब दाम चेंज हो जाए, लेकिन जल्दी ऑर्डर करोगे तो ठीक है। बाकी ये सब जो है इसकी कोई अगर क्वेरीज और कंप्लेन हो तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो। यहाँ दिया है कस्टमर कॉल नंबर और ईमेल करने के लिए, तो सब चीज़ दिया रहता है फैसिलिटी। और मुझे इसमें बहुत सारी चीज़ें अच्छी लगी हैं। ये मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, देखिए यहाँ लिखा है मेड इन इंडिया, ठीक है। I S I S I से प्रमाणित है, सेफ्टी की गारंटी है। अब यहाँ से मैं खोलने वाला हूँ दोस्तों, आप लोगों को दिखाने वाला हूँ फाइनली इसके अंदर की। चलिए आइए दोस्तों, तो देखते हैं और खोलकर अंदर क्या है। ज़्यादा देर नहीं करेंगे दोस्तों, और चलिए फाइनली हम लोग निकालते हैं अंदर का जो मस्त सामान जो आया हुआ है। देखिए ये ऊपर सामान डाला जाता है ताकि प्रोटेक्शन के लिए ये ज़रूरी होता है। इससे क्या होता है कि रखने से फॉर्म आपके सामान जो है सेफ रहता है दोस्तों, ठीक है। तो ये निकल गया मेरा इन्वर्टर, छोटा सा है, देख सकते हैं, ठीक है। तो मैंने जैसे बताया कि 10 बाई 10 रूम के लिए ये अच्छा होता है, ठीक है। अगर आप सोचोगे बड़े रूम बड़े हॉल के लिए तो उसके लिए तो आपको बड़ा ऑर्डर करना पड़ेगा, लेकिन फ़िलहाल जो है मैं निकाल लिया हूँ। और इसके अंदर कुछ नहीं मिलता, इसके अंदर बिल्कुल कुछ नहीं रहता, बस इसमें एक सामान रहता है और इसका तार वायरिंग रहता है पीछे, आप देख सकते हैं। बाकी मैं खोल के आपको और थोड़ा सा दिखाता हूँ, बने रहिए वीडियो में। चलिए ये मैं इसको बंद कर देता हूँ बॉक्स को, अब बॉक्स का काम नहीं रहा, ठीक है। तो ये रहा, बंद हो गया बॉक्स को। अब इसे मैं मैंने पैक कर दिया, इसको भी यहाँ रख दिया मैंने दोनों। चलिए अब देखते हैं इस सामान को, चेक करते हैं इसके अंदर क्या है, कैसा काम करता है दोस्तों। मैं आपको चला के भी दिखाऊंगा, दिखाऊंगा सब कुछ करके, तो बने रहिए वीडियो में, कहीं जाइएगा मत दोस्तों, ठीक है। देख सकते हैं दोस्तों, अब प्लास्टिक के अंदर से मैं निकालने जा रहा हूँ इसे। ये आपके लिए अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ मैं पहली बार। अगर आपको अच्छा लगा हो ये वीडियो तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, आपको पता चलेगा कि हाँ ये कैसा है। देखिए इसके अंदर एक फ़ैन लगा हुआ है, ठीक है। अंदर आप देख रहे होंगे, अगर आपको दिखाई दे रहा हो तो फ़ैन दिखाई देगा। चलिए मैं डिटेल बताता हूँ आपको धीरे धीरे। आइए दोस्तों, ये हुआ आपका ये जो है देखिए ये टेम्परेचर एडजस्ट करता है, कितना टेम्परेचर पे आपको रखना है, जैसे वन और टू, ठीक है। तो हमें तो जैसे बताया गया था कि आप कम में भी रख सकते हैं। फ़ैन, सिर्फ फ़ैन चलाना हो तो इसको रखेंगे, सिर्फ ओनली फ़ैन चलाना हो तो, और बंद करना हो तो ये इस पर बंद हो गया दोस्तों, ठीक है। तो ये चीज़ें बहुत अच्छा है, मतलब सिर्फ आप चाहते हैं कि फ़ैन मेरा चले तो ये वाला ऑन कर दीजिएगा, इस पर रखेंगे आप नॉब को तो सिर्फ ओनली फ़ैन चलेगा। ये गर्मी के लिए भी काम आ जाता है। और वन और टू पे रखेंगे तो ये आपको गर्म हवा देने लगेगा, ठीक है। और ये जो है गर्म हवा का स्पीड बढ़ाने के लिए होता है, कम बेसी करना, ठीक है। देखिए ये बंद हो गया, यहाँ से चालू हो गया। इस तरह से आप बढ़ाइए, जितना बढ़ा के रखेंगे, ठीक है। तो चलिए इसका भी इस्तेमाल हम लोग ऑन करके करेंगे, धीरे धीरे सब करेंगे और आपको बताएंगे, ठीक है। बाकी सब पीछे देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए इसमें अंदर दिया हुआ है रॉड जो दिया हुआ है गर्म होने वाला, यही है जो गर्म होता है और गर्म होने के बाद इसी से गर्म हवा फेंकता है। पीछे वाला जब पंखा नाचती है तो गर्म हवा आती है, ठीक है दोस्तों। ये प्रोटेक्शन के लिए दिया रहता है बाहर से। तो इसका इस्तेमाल करके देखेंगे कैसा काम करता है, ठीक है। दोनों मैंने आपको बता दिया। ये जो है फ़ैन एडजस्टमेंट के लिए है, ये फ़ैन का स्पीड कम बेसी करना, और ये जो है कितना आपको गर्म तापमान चाहिए, आपको जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा आपको हीट मिलेगी, ठीक है, अपने ज़रूरत अनुसार। बाकी का तो बनावट सब सही है। अब थोड़ा नीचे देख लेते हैं। देखिए नीचे का भी जो है गर्म हवा जो निकलने के लिए फ़ैन के लिए वो बनाया गया है, स्टैंड है एक तरह से बनाया गया है। ये देखिए स्टैंड है, इस स्टैंड पे आप रख सकते हैं और इसमें वगैरह वगैरह लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। तो काफ़ी अच्छा है कुल मिला के आप देख सकते हो, मुझे तो अच्छा लगा। और इसमें कॉशन दिया गया है, reduce the risk of fire. Fire इसमें आग लगने का बिल्कुल डर नहीं होता, एकदम न के बराबर है दोस्तों, आप देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए इसका इस्तेमाल करके थोड़ा देखते हैं और फिर आपको बताते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये कुछ अच्छा ही परफॉर्मेंस देगा दोस्तों, उम्मीद पे उतरे। आइए दोस्तों पहले इसको सेट करते हैं, उसके बाद देखते हैं। देख सकते हैं दोनों, आवाज़ आ रहा होगा आपको, पंखा चल रही है और काफ़ी गर्म हवा दे रहा है दोस्तों, काफ़ी गर्म हवा आ रही है इसमें से। और क्योंकि आपको नहीं दिख रहा होगा लेकिन मुझे दिख रहा है, और मैं आपको एक प्रूफ दिखा देता हूँ। काफ़ी अच्छा हवा दे रही है। देखिए यहाँ पेपर रख रहा हूँ मैं, ये देखिए, देखिए देख रहे हैं, पेपर को भी पूरा हिला दे रही है, हवा दे रही है अच्छी खासी, है ना, और गर्म हवा दे रही है। तो काफ़ी मतलब अच्छा अनुभव हो रहा है, लग रहा है कि हाँ सचमुच blower चल रहा है। और बहुत ही गर्म हवा आने लगी है अब धीरे धीरे, क्योंकि मैंने इसको दो नंबर पे सेट कर दिया है। देखिए ये दो नंबर पे सेट कर दिया है, इस पे ज़्यादा अच्छी गर्मी हवा, गर्म हवा मिलती है। और ये जो है और भी स्पीड बढ़ा देती है पंखा का, देखिए पंखा का पूरा स्पीड बढ़ा देगी।
काफ़ी गर्म हवा आ रही है, देख सकते हैं आप। और आप नहीं देख पाएंगे, आप महसूस नहीं कर पाएंगे, लेकिन मैं जानता हूँ काफ़ी अच्छा अनुभव हो रहा है मुझे। तो मैं कहूँगा कि आप लोग भी ले सकते हैं दोस्तों, क्योंकि this is one of the best product. घर छोटा रूम के लिए बहुत अच्छा है, जो आप अगर स्टडी रूम में हैं तो स्टडी रूम के लिए बहुत अच्छा है ये, ठीक है। और छोटा भी है, बहुत हल्का है, समझ लीजिए कि हमको लगता है कि एक किलो भी नहीं होगा यार दोस्तों, इतना हल्का है ये, ठीक है। तो काफ़ी हल्का है, बिल्कुल पता नहीं चलता, एकदम पेपर की तरह हल्का है, हाथ में ले लो तो पता नहीं चलता। तो बहुत अच्छा है, रिलायबल है और इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो कैसा लगा आपको वीडियो ज़रूर बताइएगा और लाइक करके बताइएगा, ठीक है दोस्तों। सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इस तरह से प्रोडक्ट मैं अनबॉक्सिंग आपके लिए ज़रूर करूँगा अगर आप ऐसा ऐसा वीडियो लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे चैनल को। तो चलिए अगले वीडियो में कुछ और नया के नया चीज़ों के साथ मैं आपके पास आऊँगा दोस्तों। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। बहुत अच्छा लग रहा है, देखिए आप, मुझे अच्छा अनुभव हो रहा है। गर्म हवा देने लगी है अब, धीरे धीरे पूरा गर्म हो गया है दोस्तों, ठीक है। चलिए तो अब रखते हैं, आप भी इसका अनुभव तुरंत लीजिए लीजिए, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, मुझे बहुत अच्छा लगा, मैं इसका फीडबैक भी बहुत अच्छा दे चुका हूँ। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much for watching guys, bye, love you all.